सभी का स्वागत है आज की वीडियो के अंदर। आज का हमारा विषय है दृष्टिक्रम का सिद्धांत। कुछ प्रश्न बनते हैं इसके अंदर, बहुत ही आसान विषय है। हम इसको देखते हैं कि क्या प्रश्न बनेंगे। इस दृष्टिक्रम के सिद्धांत को आपने सिर्फ पढ़ना नहीं है, याद नहीं करना है, बल्कि इसको समझ के जो आप चित्र बनाओगे उसके अंदर इस सिद्धांत को आपने लागू करना है। अब देखते हैं इसके अंदर क्या है। इस सिद्धांत के अनुसार हमें दूर की वस्तुएं छोटी दिखाई देती हैं, जैसे कि आपको चांद और सूरज छोटे दिखाई देते हैं, इतनी दूर होते हैं। सूरज तो बल्कि पृथ्वी से कई गुना बड़ा है, कई लाख गुना बड़ा है, उसके बावजूद भी हमें छोटा दिखाई देता है क्योंकि वो हमसे दूर है। और तीन बातें इसके अंदर है कि जो वस्तु आंख की सतह से नीचे होती है उसका ऊपर का भाग दिखाई देगा, नीचे है तो ऊपर का भाग दिखाई देगा, और आंख की सतह से अगर ऊपर है तो उसका नीचे का भाग दिखाई देगा, उल्टा है ये। ठीक आंख की सतह पर वस्तु सीधी दिखाई देती है। अगर वो आंख की सतह पर हो जाएगी, बिल्कुल सामने होगी तो वो सीधी दिखाई देगी, यानी कि एक रेखा मात्र दिखाई देगी, और इसी रेखा को बोलते हैं दृष्टि रेखा। इसके अलावा दो बिंदु और हैं। ये कहता है कि कोई दूर की वस्तु जब आंख की सतह पर पहुंच जाए, यहाँ दूर होना जरूरी है वस्तु का, तो वो बिंदु मात्र दिखाई देगी, एक बिंदु की तरह दिखाई देगी। उदाहरण के तौर पे कहता है रेल की लाइनें वैसे तो समानांतर होती है, सभी को पता उनके बीच का अंतर समान है, परंतु जब जो हम उनको देखते हैं तो वो हमें एक बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती है। ऐसा लगता है कि वो एक बिंदु पर जाकर मिलती हैं, परंतु वो मिलती तो नहीं। अब जहां ये मिलती हुई प्रतीत होती है यही बिंदु दृष्टि बिंदु कहलाता है। अब दो प्रश्न इंपॉर्टेंट बनते हैं इसके अंदर, एक दृष्टि रेखा और एक दृष्टि बिंदु। इनमें अंतर क्या है? दृष्टि रेखा तब होती है जब वस्तु ज्यादा दूर ना हो, एक सीधी दिखाई दे। दृष्टि बिंदु तब होता है जब वस्तु दूर हो और एक बिंदु के रूप में दिखाई देनी शुरू हो जाए। चित्रों के द्वारा अब हम इन्हीं बातों को एक बार समझ लेते हैं। ये हमारे पास एक चित्र है, इस चित्र के अंदर सारी चीजें दिखाई गई हैं। आंख की सतह के सामने, इसके सामने एक गिलास रखा है। इस गिलास का ऊपर का भाग और इस गिलास का नीचे का भाग आंख की सतह के बिल्कुल सामने है, इसलिए ये भाग एक सीधी रेखा की तरह दिखाई देगा और इधर ये भाग सीधी रेखा की तरह दिखाई देगा। जो आंख की सतह से ऊपर है उस गिलास का इसको नीचे वाला भाग दिखाई देगा और जो आंख की सतह से नीचे है उसका ऊपर वाला भाग दिखाई देगा। इसके अलावा यहां देखो आप, जो जो पेड़ हमसे दूर है, आंखों से दूर है, वो हमें छोटे दिखाई देते हैं। इसका मतलब दूर की वस्तुएं हमें छोटी दिखाई देंगी। और ये रेलवे लाइन जो कि आपस में समानांतर है, जो जो ये दूर जाएंगी हमें ऐसा लगेगा जैसे यहाँ पर आकर मिल जाती है। जहां पर ये मिलती हुई प्रतीत होगी वही आपका दृष्टि बिंदु हो जाएगा, और जहां पर कोई वस्तु हमें सीधी दिखाई दे वो दृष्टि रेखा हो जाती है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।